अगर फ्रेंड्स आपके पास सैमसंग का galaxy A14 5G है और इस फोन की आप notification setting को करना चाहते हैं, किसी भी ऐप्स की notification बंद करना है या फिर किसी ऐप से बहुत ज़्यादा notification आपको आ रही हैं, आप चाहते हैं उनको बंद करना, तो बहुत आसानी से आप उनको बंद कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में यही जानेंगे आप कैसे notification को बंद कर सकते हैं। notification साथ साथ एक notification इफेक्ट इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि कॉल notification वगैरह आने पे वो आपके इंटरफेस यहाँ पे notification बार में शो होगा। तो चलिए उसको आप कैसे सेट कर सकते हैं इसके बारे में भी जानेंगे। तो notification पे पहले क्लिक कीजिए, यहाँ पे setting में जाने के बाद आपको देखने को मिलेगा ब्रीफ पॉपअप setting, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ एड स्लाइड स्टाइल देखने को मिल जाता है, यहाँ क्लिक करना है। यहाँ बहुत सारी आपको स्टाइल देखने को मिल जाएंगी जो कि आप अपने notification पैनल में लगा सकते हो। notification आने पे कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे ही शो हो जाती हैं। इनको लगाना चाहते हो तो इस तरह से क्लिक कर दीजिए। यहाँ आपकी कोई भी notification आती है तो इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आएगा, जैसे कि अभी आप देख सकते हो। इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, जिसके लिए कलर पर क्लिक करना है और कलर के लिए सेलेक्ट कर दीजिए। आप कौन सा कलर रखना चाहते हो यहाँ सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ डन करना है, तो वही कलर आपका शो होगा जो आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया था। एक स्टेप वापस आने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कैसे notification बंद करना होता है। तो इन क्लाउडेड ऐप्स पर सेलेक्ट कीजिए, किस ऐप्स की notification बंद करना है यहाँ आने को तो उसको इस तरह से डिसेबल कर दीजिए। तो उस एप्लीकेशन से आपको कोई भी notification नहीं आएगी जो कि आपने यहाँ से सेलेक्ट की हुई है। तो इस तरह से इस फोन की notification को आप बहुत आसानी से बंद कर सकते हो। I hope दोस्तों आपको वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.